नमस्कार दोस्तों, KATHA MANTHAN में आपका स्वागत है। KATHA MANTHAN में आज हम adarsh hindu hotel का बारहवां भाग पढ़ रहे हैं। लेखक हैं Bibhuthibhushan Bandyopadhyay. बालू बाजार से अगले दिन सवेरे उठकर Hajari गोपाल नगर की ओर चला। पास में अभी पैसे काफ़ी थे, पाँच रुपये, कोई चिंता नहीं थी। दोपहर की धूप बहुत तीखी हो गई। सुनसान रास्ते के तरफ घना जंगल था। खेतिहारी का एक आध गांव छोड़कर कहीं बस्ती नहीं दिखती थी। दो घंटों तक चलने के बाद Hajari को प्यास लगी। दूर एक छोटा सा तालाब देखकर किनारे बैठने ही जा रहा था कि पास से एक खाली बैलगाड़ी जाने लगी। तो उसने गाड़ीवान को पुकार कर पूछा, पास में कोई गांव है भैया, जरा पानी पीना है, ब्राह्मण हूँ। गाड़ीवान ने कहा, मेरे साथ आइए ठाकुर जी, पास ही श्रीनगर शिमला है, मैं ब्राह्मण के घर जाऊंगा, यह उन्हीं की गाड़ी है। Hajari ने श्रीनगर शिमला का नाम सुना था। गाड़ी जब गांव में घुसी तो उसने देखा, गांव नहीं, ये तो सुनसान जंगल है। इतना दिन चढ़ाया है लेकिन गांव में अभी तक सूरज की रोशनी नहीं पहुंची। सिर्फ आम और कटहल के पुराने बगीचे हैं। एक गृहस्थ के घर के सामने जाकर गाड़ी खड़ी हुई। गाड़ीवान के पुकारने पर घर के मालिक आए। मलेरिया से जर्जर चेहरा, माथे के केश लगभग उड़ गए, उम्र भी लगभग तीस से पचास के बीच में होगी। बाहर आकर Hajari को देखते ही उन्होंने गाड़ीवान से पूछा, कौन है? मालिक, ये रास्ते में मोदी के तालाब के किनारे बैठे थे, कहा जरा पानी पीऊंगा, ब्राह्मण है इसलिए मैं साथ ले आया। घर के मालिक ने के मालिक ने आगे बढ़कर Hajari को नमस्कार किया। बोलिए, आइए आराम से बैठिए, चंडी मंडप में चौकी का पर चटाई बिछा देते हैं। इन सब देहाती इलाकों में मेहमान नवाजी में कोई कसर नहीं छोड़ता। आधा घंटा बाद Hajari हाथ पांव धोकर कच्चे ढब का पानी पीकर सुस्ता रहा था। घर के मालिक का नाम था बिहारी लाल। जिंदगी में कभी नौकरी नहीं की। धान काफ़ी खेत हैं, तालाब में मछलियां हैं, आम कटहल के बगीचे हैं। बातचीत के सिलसिले में ये सारी बातें Hajari ने घर के मालिक से ही सुनी थी। उन्होंने कहा, श्रीनगर शिमला अच्छा खासा गांव था, कृष्णानगर के राजाओं के पुरखों की राजधानी है। आज मैं बोलिए तो दिखा देता हूँ, अगर आप आज के दिन ठहरेंगे तो। Hajari ने मना किया कि आज तो मैं नहीं ठहरूंगा। फिर उसने पूछा, आपने अपना घर कहाँ बताया? जी एंडोशाला, गानापुर उतर कर जाना पड़ता है। तब तो आप हमारे यहाँ के आदमी हैं, आइए ना हमारे गांव, जगह देता हूँ, ज़मीन देता हूँ, धान की खेती कीजिए, पाट कीजिए, यहीं रहिए, कम से कम एक घर तो बड़े गांव में, आइए ना। Hajari सिर उठा, सिहर उठा। सर्वनाश, किस्मत में अब यही बाकी रह गया था, इस घने जंगल में रहने के लिए आएगा। शहर में रहने की उसको आदत हो चुकी है। शोर गुल, काम की भीड़ में फंसी जिंदगी उसे पसंद आती है। छियालीस साल की में उसकी उम्र है, फिर भी उसे नहीं लगता। अभी भी काफ़ी हौसला है, ताकत है।
जैसे उसकी दस बरस उम्र घट गई, उसे नई जवानी मिल जाएगी। खेती बाड़ी का हाल वह क्या जानता है। उसने यह नहीं बताया कि वह hotel में काम करता है। hotel वाले ब्राह्मण को ये लोग नफरत की निगाह से देखते हैं, खास तौर से इन देहातों में। श्रीनगर में Hajari का मन बिल्कुल नहीं टिका, इसलिए वह तीसरे पहर होते होते वहाँ से निकल पड़ा। रास्ते के किनारे एक आदमी लकड़ी काट रहा था। Hajari ने उससे पूछा, सामने कौन सा बाजार है भैया? बोला, गोपाल नगर है, गोपाल नगर का बाजार है, यहाँ से दो कोस के दो कोस के बाद पड़ेगा। गोपाल नगर का नाम Hajari खूब जाना हुआ था। गोपाल नगर इस इलाके में बड़ा गंज है, सभी उसका नाम जानते हैं। दोपहर को जरा खाना ज़्यादा हो गया था, इसलिए उसे ज़रूरी नहीं था, लिहाजा Hajari निश्चिंत होकर के चल रहा था। गोपाल नगर पहुंचते पहुंचते दिन ढल गया था। काफ़ी बड़ा बाजार था, छोटी बड़ी बहुत सी दुकानें थी। बेशक अच्छे रोजगार की जगह है। Hajari ने कपड़े की एक बड़ी दुकान के सामने वाले ट्यूबवेल में हाथ पैर धोए। पास ही एक काली मंदिर था। मंदिर के चबूतरे पर बैठकर मंदिर का पुजारी जो हुक्का पी रहा था, उसे देखकर उसे हुक्का पीने की इच्छा जगी। जरा तंबाकू पिलाइएगा पुजारी जी। आप कैसे हैं? ब्राह्मण, बैठिए, यह लीजिए। आप क्या मंदिर में माँ की पूजा करते हैं? Hajari ने पूछा। जी हाँ। आप कहाँ से आ रहे हैं? मेरा घर गानापुर के नज़दीक एंडोशाला से है। रसोइये का काम करता हूँ, नौकरी की ज़रूरत है। क्या आप बता सकते हैं यहाँ कोई रसोइया रखेगा? कपड़े की उस बड़ी दुकान से पूछ लीजिए, वे लोग बड़े आदमी हैं, रसोइया उनके यहाँ रहता है। उनके बाबू के छोटे भाई की शादी है, इस वक्त उन्हें नए आदमी की ज़रूरत भी हो सकती है। जाति के तेली हैं, बाजार के सबसे बड़े व्यापारी। पुजारी बोला। सुनकर Hajari ने कपड़े की दुकान में जाकर देखा, सांवले रंग का दोहरे चेहरे वाला एक आदमी गद्दी पर बैठा हुआ था। किसी के कहे बिना ही यह बात मालूम हो गई कि वही दुकान का मालिक है। Hajari को अंदर आता देखकर बोला, आइए, क्या चाहिए, आप क्या लेंगे? कहकर आदमी ने दुकान के दूसरे हिस्से की ओर इशारा किया, जहां कई आदमी काम धंधा और खरीद बिक्री कर रहे थे। बाबू, मुझे आपसे ही काम है, मैं खाना पकाने का काम करता हूँ, ब्राह्मण हूँ, सुना है आप रसोइया रखेंगे, इसी से यहाँ आया हूँ। अच्छा अच्छा, तो आप खाना पकाएंगे? बढ़िया खाना बनाना जानते हैं? इससे पहले कहाँ थे? Ranaghat के एक hotel में था सात बरस से। hotel में? hotel का काम और घर का काम एक जैसा नहीं होता। हम खूब बढ़िया खाना खाते हैं, आपसे होगा? कलकत्ता से अक्सर रिश्तेदार आते रहते हैं। Hajari ने हंसकर सोचा, तुम्हें क्या खाना खा तुमने क्या खाना खाया होगा ज़िंदगी में? ऐसा खाना बनाऊंगा जैसा आंखों से देखा भी नहीं होगा। खाली कपड़े की ही दुकान पे तो ज़िंदगी के सारे काम तुम सारा समय बिताते हो।
Hajari ने कहा, बाबू ना हो तो एक दिन रख कर के देख लीजिए, अगर खाना आपको पसंद ना आया तो यूं ही चला जाऊंगा, आपको कुछ भी ना देना पड़ेगा। दुकानदार पक्का व्यवसायी था, आदमी पहचानता था। Hajari की बातों को ढंग देखकर समझ गया कि वह झूठ नहीं बोल रहा है। उसने अपने दुकान के नौकर को कहा, ओरे निताई, तू जरा जाके इनको शशधर के घर जाकर शशधर के जिम्मे लगा, कहना आज से ये खाना बनाएंगे। लेकिन ठाकुर जी तनख्वाह वगैरह काम देखने के बाद ही तय किया जाएगा। हाँ, दो चार दिन बाद बात होगी, ले जा। पहले दिन के काम से ही Hajari ने अपना सिक्का जमा लिया। घर के मालिक ने दस रुपये तनख्वाह मुकर्रर कर दी। उनकी स्त्री लगभग बारह महीने बीमार रहती थी। उठ बैठ सकने के बावजूद वे घर का काम धंधा ज़्यादा नहीं देखती थी। दो बेटियां थी, शादी हो चुकी थी और अपने ससुराल में थी। सोलह सत्रह साल का एक लड़का स्कूल में पढ़ता था, आठ साल की एक लड़की भी थी। घर के सभी लोग अच्छे थे और सभी ब्राह्मण होने के कारण उनकी बहुत श्रद्धा करते थे। और Hajari भी अपने मधुर स्वभाव के चलते थोड़े दिनों में सबका प्रिय पात्र बन गया। कई महीनों महीनों तक काम करने के बाद पहले महीने की तनख्वाह पाते ही Hajari ने घर जाने की छुट्टी मांगी। बहुत दिनों से घर नहीं जा पा रहा था। टेम्पी के लिए उसका मन बहुत खराब हो रहा था, अतः उसके मालिक ने उसको छुट्टी दे दी। गोपाल नगर स्टेशन पे गाड़ी चढ़कर घर पहुंचने में रेल का भाड़ा लगभग तीन आने लगता, इसलिए पैसे खर्च करने में कोई फ़ायदा नहीं था। वो पैदल ही निकल गया। घर पहुंचते पहुंचते शाम हो गई। टेम्पी ने दौड़कर कहा, आओ आओ बाबा, अभी कहाँ से आ रहे हो? और उसके अंदर अंदर से पंखा लाकर उन्हें झलने लगी। Hajari को लगा टेम्पी के हाथ में पंखे की हवा से उसका सारा देह और मन शीतल हो गया है। टेम्पी के लिए खटने में सुख है। Ranaghat के hotel में जितना कष्ट जितना दुख था सब टेम्पी के लिए सहा और आगे भी सहेगा। टेम्पी ने कहा, बाबा Atashi दी एक दिन तुम्हारे बारे में बात कर रही थी। मेरे बारे में? हरिचरण बाबू की बेटी? हाँ बाबा, कह रही थी तुम बहुत दिनों से आए नहीं, चलो ना आज वहाँ चलकर चाय पिए, मशीन का गाना सुने। इसी समय टेम्पी की माँ घाट से नहाकर लौटी और बोली, कब आए? Hajari ने कहा, अभी जरा देर हुई। रुपए मिल गए थे ना? हाँ हाँ मिल गए, आ, लेकिन सतीश घर का सतीश कह रहा था रुपए Ranaghat से नहीं भेजे, इस बीच तुम कहीं गए थे क्या? अब Ranaghat में नौकरी नहीं करता, आजकल गोपाल नगर में हूँ। बहुत अच्छी जगह है समझी, तेली का घर है, इसलिए ब्राह्मण समझकर मुझको बहुत श्रद्धा भक्ति से रखते हैं। खाना पीना अच्छा मिलता है। उनकी कपड़े की बड़ी दुकान है, सुबह शाम बढ़िया जलपान मिलता है। टेम्पी ने पूछा, जलपान में क्या देते हैं बाबा? किसी दिन मुरमुरा नारियल, किसी दिन हलवा। टेम्पी की माँ ने कहा, बैठो जरा सुस्ता लो, चाय नहीं है नहीं तो बना देती। टेम्पी जा तो सतीश के घर चाय है कि नहीं देखा। टेम्पी ने कहा, इसकी क्या ज़रूरत है माँ, मैं बाबा को Atashi दी के घर ले जाती हूँ, चाय भी वहीं मिल जाएगी, जलपान भी मिल जाएगा। टेम्पी ने दो दो बार Atashi के घर जाने की बात कही थी, लिहाजा Hajari बेटी की राय टाल नहीं सका।
हरिचरण बाबू के बैठक खाने में बैठा था। Hajari को उन्होंने देखकर आदर से बुलाया और बोला, Hajari कब आए? आओ आओ, बैठो बैठो। टेम्पी जा एचसी दीदी से कह दे हम लोगों के लिए चाय दे जाए, मैंने भी चाय नहीं पी। अच्छे हैं बाबू? हाँ मज़े में हूँ। तुम अप, तुम्हारे hotel का क्या हुआ? Ranaghat में ही हो ना? Hajari ने संक्षेप में Ranaghat की नौकरी छूटने से लेकर गोपाल नगर तक की दास्तान उनको सुना दी। थोड़ी देर बाद अतसी टेम्पी के और टेम्पी ने कमरे में आकर उन लोगों के सामने एक गोल टेबल पे चाय और नाश्ता रख दिया। नाश्ते की सिर्फ एक प्लेट थी। Hajari ने पूछा, बाबू आप नहीं खाएंगे? नहीं नहीं तुम खाओ, मुझे इस समय खाने से अमल हो जाता है, मैं सिर्फ चाय पीऊँगा। Hajari ने सोचा, इतने बड़े घर के आदमी और इतनी घर में अच्छी अच्छी चीज़ें, लेकिन खाने पर अमल हो जाएगा इसलिए खा नहीं सकते, कैसी बदकिस्मती है। और उसे देखो, छियालीस की उम्र है, फिर भी अमल किसको कहते हैं उसे नहीं मालूम। अतसी बहुत बड़ी प्लेट में नाश्ता ले आई थी, घी में भुना चिड़वा, नारियल का खुरचन, घर में बनी दो गरम कचौड़ियाँ और थोड़ा सा हलवा और बड़ी प्याली में एक प्याली चाय। अतसी जानती है कि टेम्पी के बाबा उसके पिता की तरह अल्पाहारी नहीं है, वे खा सकते हैं और खाना पसंद भी करते हैं। हरिचरण बाबू ने कहा, Hajari काका को प्रणाम करो अतसी। Hajari परेशान और संकुचित हो उठा। अतसी ने उनके पाँव से लेकर धूल लेकर प्रणाम किया। हरिचरण बाबू ने पूछा, इस बार कब तक रहोगे? जी परसों जाऊंगा, दूसरे की नौकरी है, रुकने से तो काम नहीं चलेगा। तुमने hotel खोलने की बात पर क्या हुआ? बाबू अभी तक रुपए का इंतजाम नहीं हो पाया है। इच्छा तो बहुत है, जाड़ों तक अगर कुछ होगा तो कर डालूंगा। अतसी ने पूछा, काका गाना सुनोगे? हरिचरण बाबू ने परेशान होकर कहा, हाँ हाँ मैं तो एकदम भूल ही गया, सुनो ना Hajari बहुत से नए रिकॉर्ड लाया हूँ, जाओ तो अतसी सुना दो अपने Hajari काका को। Hajari ने सोचा, यही लोग अच्छे हैं, किसी तरह की मेहनत मशक्क़त नहीं करते, खाना पड़ता है सिर्फ गाना खाना पीना, बस हो गई शाम इनकी। कितने ही दिनों से Kusum से भेंट नहीं होती हुई थी। इस उसको Ranaghat छोड़े आज लगभग चार महीने से ज़्यादा हो रहे थे। चार महीने से Kusum को नहीं देखा, इसलिए उसका मन कैसा कैसा हो रहा था। बहुत देर तक मशीन का गाना होता रहा। बीच बीच में हरिचरण बाबू किसी काम से घर के अंदर चले गए। तब सिर्फ अतसी और टेम्पी रह गई। पिता के सामने शायद अतसी को कहने की हिम्मत नहीं हो रही थी। हरिचरण बाबू के घर के अंदर चले जाने के बाद Hajari से कहा, काका बाबू मुझे खाना बनाना सिखाएंगे? सिखाओगे क्यों नहीं बेटी, लेकिन खाना बनाना आता है तुम्हें? क्या क्या बना सकती हो? अतसी अक्लमंद लड़की थी, वह समझ गई कि जिसके साथ बात करती है वह रांधने का एक उस्ताद है। जानती तो सब हूँ चाच काका, शुक्तो, चचड़ी, दाल, मछली का झोल। माँ तो रसोई घर में ज़्यादा जा नहीं पाती, तबीयत खराब रहती है, अतः मुझे ही सब कुछ देखना पड़ता है। टेम्पी कह रही थी कि आप बहुत अच्छा निरामिष खाना बनाते हैं।
टेम्पी शायद यही सब कहती है, तुमसे पगली है। नहीं नहीं कापा, काका बाबू, मैंने कई जगह आपकी रांधने की तारीफ सुनी है। फिर मचलती हुई सी बोली, मुझे सिखाना पड़ेगा काका बाबू, मैं छोड़ूंगी नहीं। मैं हमेशा टेम्पी से पूछती थी कि आप कब आएंगे। Hajari ने कहा, अच्छा खाना बनाने का तरीका है बेटा, एक दिन में सीखा नहीं जा सकता। कम से कम दो तीन महीने लगातार मुझे तुम्हारे पीछे लगा रहना पड़ेगा, हाथ पकड़कर बतलाना पड़ेगा। तुम रांधोगी, मैं पास में खड़ा रहकर तुम्हारी गलतियां सुधारूंगा। नहीं, ऐसा तो नहीं है कि बता दूं और तुम सीख जाओ। प्रशंसा भरी आंखों से उसने हज, अतसी ने Hajari को देखा और उसकी बातें बड़े आदर से सुन रही थी। सब सुनकर Hajari के प्रति उसका मन आदर से भर गया। अगले दिन जब Hajari सोकर उठा, तभी अचानक अतसी को अपने घर में घुसते देखा। उसे बड़ा अचरज हुआ। अतसी बड़े आदमी की बेटी थी, बेवक्त वह क्या सोचकर उसके जैसे गरीब के घर आई है। टेम्पी घर पर नहीं थी। टेम्पी टेम्पी की माँ भी अतसी को देखकर बड़े अचरज में पड़ गई और उसने दौड़कर अपनी अकल के मुताबिक जमींदार की बेटी का स्वागत किया। अतसी ने कहा, काका बाबू घर पर नहीं है शायद। टेम्पी ने कहा, हाँ बेटी, उधर कोने के चबूतरे पर बैठे हैं। अतसी टेम्पी के माँ के हाथ से बड़ी तेजी से बड़े सुंदर ढंग से आसन लेकर एक विचित्र से हंसी हंसती हुई बोली, आसन रहने दीजिए काकी, बड़ी मैं कहीं की गुरु ठाकुर आई जो मेरे लिए इतना यत्नपूर्वक आसन बिछाएंगी। इस हंसी और इस ढब से सुंदर लड़की अतसी जाने कितनी सुंदर दिख पड़ रही थी। टेम्पी की माँ मुग्ध होकर अतसी को देखती ही रह गई कि इसी बीच Hajari ने वहां आकर बोला, कैसे कै, सवेरे सवेरे आना हुआ लक्ष्मी बेटी? अतसी ने Hajari के पास जाकर बोला, आपसे एक बात करनी है। क्या बात है बेटी? उधर चलिए जरा अलग चलकर कहूँगी। Hajari समझ नहीं पाया कि इतनी सवेरे क्या बात कहेगी। काका बाबू, आप hotel खोलने के लिए आपने बाबा से रुपए मांगे थे ना? हाँ, लेकिन इस बार नहीं, पहले कहा था। पहले मैं आपसे एक बात कहूँ, आप किसी को बताएंगे तो नहीं? पहले वचन दीजिए। ठीक है, वचन देता हूँ, नहीं बताऊँगा। मैं आपको रुपए देती हूँ, आप hotel खोलिए। मैं आपको कितने रुपए चाहिए? मेरे पास दो सौ रुपये हैं। सुनकर Hajari की आंख में आंसू भर आए। अब तक तीन लड़कियां उसके जीवन में आ चुकी थीं जिन्होंने पूरे निस्वार्थ भाव से उसकी ऊंची आशा को और आगे बढ़ाना चाहा। तीनों ही एक जैसी सरल, तीनों ही सगी अपनी नहीं, लेकिन उनमें तो अतसी जमींदार के घर की सुंदर पढ़ी लिखी लड़की है। उसके मन में जो इतना खिंचाव पैदा हुआ, यह अचरज की बात है।